अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग। अभी इस वीडियो में आप लोगों का जो सवाल आया है उसका जवाब देने की कोशिश करूंगा। अगर आप लोगों का कोई सवाल हो, हो सकता है आपका इस वीडियो में ही जवाब मिल जाए, तो आप इस वीडियो को पूरा देखो। और चैनल पे नए हो, पहली बार देख रहे हो इस चैनल को I know, तो आप लोग सब्सक्राइब करो, इस वीडियो को लाइक करो यार, और अपने दोस्तों के साथ शेयर करो। और कोई भी सवाल हो तो आप पूछ ही सकते हो। चलो मैं यहाँ पे पहला सवाल देख लेता हूँ। सर मेरा qiwa पे कॉन्टैक्ट तीन चार दो हज़ार इक्कीस तक है, गोसी पर कॉन्टैक्ट रिजेक्ट दिखा रहा है, मेरा ट्रांसफ़र विदाउट अप्रूवल हो अप्रूवल कंपनी के हो जाएगा, Iqama वैलिड है eight month, please reply me. हाँ, अगर आपका qiwa पे कॉन्ट्रैक्ट नहीं है तो आपका जो है ट्रांसफ़र विदाउट अप्रूवल हो जाएगा। इसमें जो है नाइन्टी डेज का नोटिस पीरियड आएगा, आपको नोटिस पीरियड कंप्लीट करना पड़ेगा, उसके बाद जो आपका ट्रांसफ़र डायरेक्ट होगा, नई कंपनी सारा प्रोसेस करेगी, आपको करेंट कंपनी का जो है अप्रूवल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। ठीक है। अस्सलाम वालेकुम भाई। वालेकुम सलाम। एक बात पूछनी थी भाई, हुंडई ख़त्म होने के बाद सऊदी हमारे सऊदी हमारे ऊपर लोक लगा सकता है क्या? अगर हम कॉन्टैक्ट टर्मिनेट करते हैं उसके बाद kafeel एग्जिट लगा सकता है क्या? इन दोनों पे इन दो, दो दौरान आप मुझे बताएं प्लीज़, मैं आपका कमेंट का इंतज़ार करता हूँ। मेरा एक साल का कॉन्टैक्ट हुआ है, पर मैं कॉन्टैक्ट एक साल का हुआ है और उसमें मैं ट्रांसफ़र लिया हूँ सऊदी, मुझे एग्ज़िट नहीं दिखा रहा है, तो क्या उसके बाद क्या करे करा जाएगा, आप मुझे बताओ। हाँ, ये तो है कि आप अगर कॉन्टैक्ट टर्मिनेट करते हो तो कंपनी हो सकता है एग्ज़िट लगा भी दे, वो कोई कोई कंपनी होती है बहुत सारी, लेकिन अभी तो यहाँ पे आपको परमिशन है भाई कि आप कॉन्टैक्ट टर्मिनेट करो, दूसरी कंपनी में जाओ, बट कंपनी कोई कोई होती है जो आपको एग्ज़िट लगा सकती है, तो ये बात का ध्यान रखना। जो आप पूछ रहे हो I think आपको आंसर मिल गया है। भाई मुझे इंडिया जाना है, Iqama expire है छः महीने से, क्या करूं बोलो। अब ये तो फिर आप एम्बेसी में कांटेक्ट करो, अगर आपका Iqama expire है, कंपनी नहीं बना रही है, बहुत सारे लोग बोले कि मैं फंस गया हूँ, कंपनी नहीं बना रही, तो आप एम्बेसी में एक बार कांटेक्ट करो, वहाँ पे बोलो तो आपको जो वहाँ से हेल्प की जाएगी। Kafala के बाद अफसर पर एकाम Iqama न्यू kafeel पर कितने दिन कितने देर बाद चेंज होता है? जैसे ही आपका ट्रांसफ़र होगा ना, तुरंत ही अफसर में ही सबसे पहले चेंज होगा। आपको ध्यान रखना, अफसर पे चेक करना है। qiwa में अगर चेंज नहीं हुआ तो वो कोई दिक्कत नहीं है, qiwa का कोई इशू नहीं है। qiwa में होता है, टाइम भी लगता है, कभी-कभी देर से होता है, तो इसका दिक्कत नहीं है। अगर आपका अफसर में चेंज हो गया, आप समझो ट्रांसफ़र हो गया, नई कंपनी ज्वाइन कर सकते हो ऐसे केस में। I already terminated my contract uh, through qiwa portal. thirty days notice period started. My question is, after notice period, I I will ask to send a request uh, from new employer and I will accept. What will happen? I will go again again my current employer or not? Please advise me. भाई आप अभी रिक्वेस्ट मंगवाओ, अगर आपने ऑलरेडी टर्मिनेट किया है तो अभी रिक्वेस्ट मंगवाओ, आपका जो है नोटिस पीरियड आएगा, उसके बाद जो है आपको करेंट कंपनी की कोई अप्रूवल की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, नई कंपनी जो है सारा ट्रांसफ़र का प्रोसेस करेगी और ट्रांसफ़र भी आपका हो जाएगा।
अस्सलाम वालेकुम भाई, वालेकुम सलाम। मैं मेरे को आके चालीस दूँगा सऊदी रियाद में कंपनी चेंज करना है, क्या करूँ? अफसर मेरा आज मेरा अफसर आज ही आया है, इकामा नंबर आया है। अगर आपको कंपनी चेंज करना है आपको ज़रूर kafeel से जो है परमिशन लेना पड़ेगा, जिसके पास भी हो जो कंपनी है वो अलाउ कर रही है तो आप कर सकते हो, ठीक है। रिजाइन करने का क्या तरीका है, चलो एक मैं इस पर वीडियो बनाऊंगा आप सर कि अभी जो है नया तरीके से आप कैसे qiwa से कॉन्टेक्ट टर्मिनेट कर सकते हो, उसके ऊपर मैं एक वीडियो बनाऊंगा। मुझे सऊदी आए हुए एट महीना हो गया है, कॉन्टैक्ट नहीं है, मुझे कंपनी पसंद नहीं, Final exit कैसे जाए? एट महीना हुआ है भाई, फिर तो रुकना पड़ेगा आपको कम से कम एक साल। कंपनी पसंद नहीं है, क्या है प्रॉब्लम, क्या है, इतना दिन रुक गए, कुछ तो प्रॉब्लम होगी ना, वो आप बताओ भाई कि आपका जो रियल है, ऐसा है नहीं है कि कहाँ कुछ कुछ कंडीशन में आप जा सकते हो, बट उसमें भी तीन महीने के अंदर ही में ही। अब आठ महीना हो गया, आपका कॉन्टैक्ट कितना दिन का है, क्या है नहीं है। अगर कॉन्ट्रैक्ट में नोटिस पीरियड ना लिखा हो तो रिजाइन की सूरत में क्या नोटिस पीरियड होगा? अगर कॉन्ट्रैक्ट में नोटिस पीरियड नहीं लिखा हो तो I think दो महीने का नोटिस पीरियड सिक्सटी डेज का होगा नोटिस पीरियड, ठीक है। सऊदी में लोगों की छुट्टी क्यों नहीं लग रही है, सिस्टम ख़राब हुआ है क्या? एनी इन्फो प्लीज़ रिप्लाई। भाई छुट्टी लग रही है, ऐसा नहीं है, सिस्टम में कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आप लोगों का किसी किसी कभी कभी कुछ काम नहीं करता है, बट ऐसा नहीं है कि छुट्टी वुट्टी नहीं लग रही, सब कुछ सही चल रहा है। अगर ये वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो यार, आप लोग लाइक करो, अपने दोस्तों से शेयर करो ना अगर वीडियो पसंद आती हो तो। चलो इस चैनल को आप लोग सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। Thank you for watching, see you in next video.